नमस्कार प्रणाम गुड मोर्निंग सभी सहारा पीडित जमा करताओं बस्सम्मानित कार्य करताओं का हार्दिक स्वागत है बंदन अगनंदन है समस्त देशवासियों को हमारे यूटूब चैनल इंफारमेशन बिद्पीके की ओर से बिश्व कर्मा पूजा की समस्त देशवासियों को हार्दिक बधाई यह वं सुबकामनाई दोस्तों सहारा भुक्तान को लेकर हमारे जितने भी निवेसक बंदू है सभी लोग परेसान है कारिकरता बंदू भी परेसान है उनका रोजगार ठप पड़ा हुआ है निवेसकों का पैसा डूबा हुआ हुआ है तो इसी को लेकर सहारा पोर्टल से एक बड़ी खबर निकल कर आ चुकी है जैसा कि आप लोगों ने आउन थम्नेल और टाइटल के द्वारा ही समझ लिया होगा कि आज का वीडियो किस टॉपिक पर रहने वाला है जैसा कि हम सभी को मालूम ही है कि पिछले बर्स लगभग नवंबर और दिसम्बर अक्टोबर में 10,000 रुपिया फर्ष्ट फेज में सहारा पीड़तों को दिया जा रहा था जिन लोगों ने सहारा पोर्टल पर अपना आवेदन सफलता पूर्वक किया था ऐसा था बहुत ही कम मात्र के लोगों को 10,000 रुपिया ही मिला था क्योंकि स्टेटस ही उनका गड़बर था स्टेटस क्या इतनी बेहत तरीके से डिफिसेंसी भेजा गया था जिससे उनका आवेदन ही रिजेक्ट हो गया लेकिन जिनका बचा था उनको 10,000 रुपिया ना मात्र 2-4 परसेंट लोगों को मिला था तो उसी से रिलेटेड अब और एक बड़ी ख़बर निकल कर आ चुकी है कि सहारा पोर्टल से 50,000 रुपए तक का भुक्तान मिलना सुरू हो गया है किस प्रकार से शुरू हुआ है उसकी पूरी जानकारी हम आप सभी को बताने वाले है तो चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हों तो प्लीज हमारे यूटूब चैनल को अब अब से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर आल पर जरू सिलेट कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके तो आईए सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों सहारा बंधू, सहारा पोल्टल पर काफी बड़ा अपडेट किया गया है काफी बड़ा बदलाव किया गया है कल हमने एक वीडियो देखा था तो उसमें बताय जा रहा था कि पच्चास हजार रुपए तक का भुक्तान पोल्टल के माध्यम से सुरू हो गया आप लोगोंने भी हो सकता है सोसल मीडिया प्लेटफांग के द्वारा देखा होगा अनेक वीडियो यूटूब पर आ रहा है इसमें कि पच्चास अजार तक का भुक्तान पोल्टल के माध्यम से सुरू हो गया अब आप सोच रहे होंगे कि हमारा तो स्टेटस ही गलत है आबेदन ही रियक्ट हो चुका है तो देखिए अभी आप लोगोंने सुना था कुछ दिन पहले रिसमिशन का आपसन आया था पोल्टल पर तो उस पोल्टल पर रिसमिशन के आपसन में बहुत से लोगोंने अपना रिसमिट भी किया है तो साइध हो सकता है रिसम्मिट वालों का भुक्तान आ रहा हो, इसका confirm नहीं जानकारी आई है, लेकिन हाँ एक और जानकारी है, जिनके में membership को लेकर जो तुर्टी आ रही थी, जो कमिया दिखाई जा रही थी, membership को लेकर तो उस membership में जो है, उसमें सुधार बहुत बड़ा कर दिया गया है, और तो और देखा जाए तो हो सकता है, membership में सुधार हो रहा है, इसी के माध्यम से निवेशकों का पच्चास अजार रुपिया भुक्तान किया जा रहा हो, क्या आप में से अभी तक किसी का भुक्तान पच्चास अजार आ रहा है, आया है, अगर आया हो, तो यस या नो में नीचे कमेंट जरू करें, ताकि हमें भी मालूम हो, कि पोल्टल ने खाली अपडेट ही किया है, कि निवेशकों का भुक्तान भी हो रहा है, चलो कर दो-चार दिन में मालूम ही हो जाएगा, लेकिन जो उस वीडियो में दिखाय जा रहा था, कि 10 और 10-10-2023 को उनका 10 अजार रुपिया फर्ष्ट फे में जरूर लिखे, मिलते हैं फिर ने वीडियो में ने टोपिक के साथ, तब तक के लिए आप सभी को जैहिंद, नमस्कार दोस्तों